प्यारे बच्चों, आपके स्वस्थ भविष्य की कामना के साथ नए सत्र में आप सभी का स्वागत करते हुए मैं रुचि वर्मा आप सभी को नई कक्षा में आने की बहुत बहुत बधाई। नए सत्र का रोमांच हमेशा ही होता है, लेकिन इस बार इस रोमांच में दोस्तों और स्कूल का साथ छूट गया, लेकिन एक नया अनोखा अनुभव आपके साथ जुड़ा जो हमेशा यादगार घटना के रूप में साथ रहेगा। नए सत्र के रोमांच का एक खास रोमांच होता है नई किताबों से मिलना, उन्हें छूना, उनसे दोस्ती करना। तो आइए आज आपको मिलवाते हैं कक्षा आठ की विज्ञान की किताब से। अब आप सोच रहे होंगे ये कैसी बात कर रही हैं, उससे तो हम पहले ही मिल चुके हैं। एक बार हमारे साथ मिलिए, कुछ नया अनुभव मिल सकता है। तो आइए मिलते हैं कक्षा आठ की विज्ञान की किताब से। ये हमारे पास है विज्ञान की किताब। कहाँ से शुरू करें? जो दिख रहा है वहीं से करते हैं, यानी कि इस कवर पेज से। और कवर पेज को मैं अक्सर कहती हूँ किताब का दरवाज़ा। तो आइए देखते हैं कैसा है ये। कवर पेज हमें बहुत कुछ बताता है। सबसे पहले तो किस विषय की किताब है, कौन से स्तर की किताब है, यानी कौन सी क्लास की है, और किस भाषा में लिखी गई है। जैसे मेरे सामने जो किताब है ये इंग्लिश में लिखी हुई है, ये हम कवर पेज देखकर बता सकते हैं क्योंकि ये साइंस टेक्स्ट बुक है। इसी तरह एक और किताब है, कक्षा आठ की ही है, लेकिन ये किताब हिंदी में लिखी गई है क्योंकि यहाँ विज्ञान लिखा हुआ है। और तीसरी किताब को आप देखकर ही समझ सकते हैं कि ये किताब उर्दू में लिखी गई है, विज्ञान की कक्षा आठ की किताब। अब कवर पेज हमें और भी बहुत कुछ बताता है। अगर कवर पेज को हम ध्यान से देखें, बहुत सारे खूबसूरत रंगीन चित्र हमें नज़र आते हैं और रंगीन चित्र देखना हम सभी को बहुत अच्छा लगता है। इस किताब के चित्र को देखिए और पूरे कवर पेज को देखिए, क्या आपके मन में कुछ विचार आ रहे हैं? और क्या कभी आपने ऐसा किया है कि कवर पेज को लेके बैठे, उसे बहुत देर तक देखा, कुछ जो भी मन में आया उसको कागज़ पे उतारा? अगर ऐसा कभी नहीं किया तो इस एक्टिविटी को आज हमारे कहने से ज़रूर करिए।
किताब के कवर पेज को ध्यान से देखिए, हाथ में कागज़ और पेन ले लीजिए और जो कुछ मन में आ रहा है उसको कागज़ पर उतार दीजिए। और उतारने का तरीका आपका रहेगा, चाहे आप कुछ लिख लीजिए, चाहे उस पर कविता रच डालिए, चाहे कुछ चित्रों या रंग बिरंगी ड्राइंग्स के माध्यम से अपने विचार प्रकट कीजिए। करके देखिए, बहुत मज़ा आएगा। फिलहाल मेरे मन में इस कवर पेज के चित्रों को देखकर कुछ आ रहा है। ये चित्र कह रहे हैं कि ये हमें इस धरती पर जो कुछ हो रहा है उसकी गहराई में ले जाने वाले हैं, वो भी वैज्ञानिक आधार पर। अब कितनी गहराई में ले जाने वाले हैं ये तो दरवाजे के अंदर जाकर ही पता चलेगा। तो चलते हैं दरवाजे के अंदर और ये खोला हमने कवर पेज। पहले पृष्ठ पर मुझे फिर से दिखा साइंस लिखा हुआ, text book for class eighth. लेकिन ये क्या, उसके नीचे मुझे एक छोटा सा बॉक्स नज़र आ रहा है। इसे कहते हैं क्यूआर कोड। यानी अब हमारी किताब हो गई है मोबाइल फ्रेंडली। एक नई तरह की ऊर्जा इसके पास आ गई है और इसीलिए इसे कहते हैं एनर्जाइज्ड बुक। अब इस क्यूआर कोड का हमें करना क्या है, इस क्यूआर कोड को कैसे इस्तेमाल करना है, इसकी पूरी डिटेल आपको इसके सामने वाले पृष्ठ पर दिखेगी। यहाँ एक बॉक्स देख रहे हैं और लिखा हुआ है step by step guide for users to access e resources linked to QR code. यानी कि इस किताब में हमें टेक्स्ट के साथ ही कुछ ई रिसोर्सेज भी मिल रहे हैं जो कि हमें इस क्यूआर कोड के माध्यम से दिखेंगे। अब यहाँ पर इसको इस्तेमाल करने का तरीका तो लिखा है, लेकिन हम आज आपको करके दिखाते हैं। तो मोबाइल हम हाथ में लेते हैं और गए इसके स्कैनर पर। स्कैनर ऑन किया और स्कैनर को लेके आए हम इस क्यूआर कोड के ऊपर। जैसे ही इसने इसको स्कैन किया, डीकोडिंग हो गई और डीकोडिंग होते ही आपको स्क्रीन पर कुछ दिखा। आप ई पाठशाला पर पहुंच गए हैं। अब इस ई पाठशाला के लिंक को हम क्लिक करते हैं, यानी कि अब हम पहुंचेंगे सीधा ई पाठशाला पर और ये खुल गई ई पाठशाला। अरे, पूरे किताब के चैप्टर्स यहाँ पर हमें नज़र आ रहे हैं, यानी कि पूरी किताब इस मोबाइल की मुट्ठी में आ चुकी है। चैप्टर एक को ज़रा क्लिक करके देखते हैं।
और यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन है। इसका मतलब चैप्टर एक को हम यहाँ डाउनलोड करके इस किताब के उस पूरे चैप्टर को यहाँ ला सकते हैं और जितने भी चैप्टर्स हैं उन सभी को इस तरह से अपने मोबाइल में देख सकते हैं। तो यानी पूरी किताब अब है इस मोबाइल में, यानी दुनिया के किसी भी कोने से आप इस किताब तक पहुँच सकते हैं, बशर्ते आपको क्यूआर कोड का नंबर पता हो। तो विज्ञान की Class 8 की किताब जो कि इंग्लिश में लिखी है, यानी साइंस टेक्स्ट बुक का क्यूआर कोड है ज़ीरो एट फाइव फोर। नोट कीजिए ज़ीरो एट फाइव फोर। और जैसे ही आप इस कोड को ई पाठशाला पर टाइप करेंगे, आप इस किताब के चैप्टर्स तक पहुंच जाएंगे। इसी तरह से जो हिंदी की किताब है उसका कोड है ज़ीरो एट फाइव फाइव। तो अब हमें ये तो पता चल चुका है कि अगर हमारे पास किताब की हार्ड कॉपी यानी किताब खुद हमारे हाथों में किसी कारणवश नहीं है, तो हम मोबाइल का या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके किताब तक आसानी से पहुंच सकते हैं। अब और आगे चलते हैं, देखते हैं किताब में क्या है। जैसे ही हमने पन्ना पलटा, यहाँ लिखा हुआ है फॉरवर्ड यानी आमुख। अब आप कहेंगे ये पन्ना हमारे काम का नहीं है, आगे चलते हैं। ठहरिए, कुछ समय हमारे कहने से इस पन्ने के साथ भी गुजारिए, क्योंकि इस पन्ने में आपके मन की बहुत सी बातें कही गई हैं। क्या आपका मन नहीं करता कि इस किताब में जो कुछ लिखा है वो आपको अपने आसपास चारों तरफ नज़र आए? आपको रटने की प्रक्रिया से, रटने का जो बोझ है उससे छुटकारा मिले, आपको अलग-अलग विषयों को एक साथ मिलकर पढ़ने का मौका मिले। कुछ इसी तरह की बातें इस पन्ने पर लिखी गई हैं, तो इस पन्ने को ज़रूर पढ़िए। अब और आगे चलते हैं और पहुंचते हैं अगले पन्ने पर, जहां मुझे दिख रहा है प्रीफेस का हेडिंग। प्रीफेस लिखा हुआ यानी प्राक कथन। बच्चों, ये पन्ना इस किताब के बनने की कहानी बताता है, यानी कितने लोगों के अथक प्रयास से इस किताब का निर्माण हुआ और उस निर्माण के दौरान आपकी किन-किन ज़रूरतों को ध्यान में रखा गया, इस पन्ने में बहुत अच्छे से बताया गया है। अगर हम इस किताब की विशेषताओं की बात करें तो हम आपको बताएं, कक्षा छः और सात में जो पहेली और बूझो आपके मित्र थे, वो Class 8 यानी कक्षा आठ में भी आपका साथ निभाएंगे और आपके साथ हमेशा रहेंगे। यानी इस बार भी आप इस किताब को अकेले नहीं पढ़ेंगे, आप पढ़ेंगे पहेली और बूझो के साथ।
और पहेली और बूझो के आने से तो ऐसा लगता है कि किताब खुद ब खुद बोलना शुरू हो गई है, अपने आप बोलने लगी है। और पहेली और बूझो से आप लोग प्रेरित भी बहुत हुए होंगे। किस मुद्दे पर? बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं, जैसे प्रश्न पूछना। आप जानते हैं पहेली और बूझो कितने उत्सुक हैं आप ही की तरह, और उन्हें प्रश्न पूछना बहुत अच्छा लगता है, जैसे आपको लगता है। लेकिन कभी-कभी प्रश्न पूछने से मन बहुत डरता भी है। पहेली और बूझो के साथ ने आपके उस डर को तो निकाल ही दिया होगा। प्रश्न पूछने के साथ ही एक और ख़ास बात पहेली और बूझो के साथ कि वो सिर्फ प्रश्न पूछते ही नहीं हैं, उनके उत्तर तक पहुंचने की पूरी कोशिश करते हैं। और उनसे आपने भी ये सब सीखा होगा कि जो विचार या जो सवाल हमारे मन में आ रहे हैं वो सिर्फ सवाल बन के न रह जाएं, उनके उत्तर तक पहुंचने के लिए हम पूरा प्रयास करें। और उस प्रयास में हमारे साथ हमारे बड़े हैं ही, हमारा शिक्षक हैं, हमारे अभिभावक हैं, जो हमेशा हमारे साथ रहते हैं। और उससे भी ऊपर सबसे ज़्यादा साथ है हमारे दोस्तों का, जो हमेशा हमारे साथ खड़े रहते हैं। सवालों के हल तक पहुंचने के लिए किताब में बहुत सारी एक्टिविटीज़, क्रियाकलाप दिए गए हैं और उन क्रियाकलापों को करके आप सवालों के जवाब तक आसानी से पहुंच सकते हैं। और एक ख़ास बात, उन एक्टिविटीज़ को करने के लिए कोई बहुत विशेष सामान की आवश्यकता नहीं, आपके आसपास जो मौजूद हैं उन्हीं को इस्तेमाल करके आप क्रियाकलाप आसानी से कर सकते हैं। क्रियाकलाप करते समय एक ख़ास बात का ध्यान, क्रियाकलाप सिर्फ मनोरंजन के लिए ही नहीं है, हमें उन क्रियाकलापों से कुछ सीखना है। तो जो हम प्रेक्षण करते हैं उन प्रेक्षणों को नोट करते जाइए, कॉपी में लिखते जाइए और उन प्रेक्षणों के आधार पर निष्कर्ष तक पहुंचने की कोशिश कीजिए। अपने बड़ों का सहयोग भी ले सकते हैं। अब एक ख़ास बात आप सबके लिए गौर से सुनिए। जब भी आप क्रियाकलाप करते हैं तो कोई ऐसी वस्तु जो आपको हर्ट कर सकती है, आपको क्षति पहुंचा सकती है, उसका इस्तेमाल बहुत सावधानी से कीजिए। चाहे वो आग हो, चाहे वो कोई नुकीली या धारदार चीज़ हो, या फिर कोई केमिकल हो। कभी भी केमिकल्स को बिना अपने बड़ों की परमिशन के, आज्ञा के छूना नहीं है और ना ही उसे चखना है, ये हमेशा ध्यान रखिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब मैं पहुंच गई हूँ उस पेज पर जहाँ पर लिखा है a note for the students, यानी विद्यार्थियों के लिए संदेश। बहुत सारी बातों की चर्चा तो हम कर चुके हैं, लेकिन पहेली और बूझो आपसे एक ख़ास बात यहाँ कहना चाहते हैं। उनके प्रश्नों की पोटली को भरने में आप सहयोग तो देंगे ही, लेकिन उनका कहना है कि जब आप क्रियाकलाप करें और प्रेक्षण लिखें, वहाँ पर ईमानदारी से अपने प्रेक्षण नोट कीजिए, क्योंकि बच्चों अक्सर ऐसा होता है, अगर हमारा प्रेक्षण या ऑब्जर्वेशन हमारे दोस्त के ऑब्जर्वेशन से मैच नहीं करता तो हम परेशान हो जाते हैं और हमें लगता है शायद हम ही गलत हैं और हम नकल करने की कोशिश करते हैं, और वही सबसे बड़ी समस्या है। तो पहेली और बूझो आपको यही कहना चाहते हैं कि आप जो भी करें, जैसा भी करें, जो आपका ऑब्जर्वेशन है आप उसी को मानें और बार-बार उस एक्टिविटी को करके देखें। अगर बार-बार वही प्रेक्षण आ रहा है, इसका मतलब आप सही हैं, और अगर अंत में आप सही निष्कर्ष तक नहीं भी पहुंच पाते तो कोई बात नहीं, आप एक्टिविटी को दोबारा करके देख सकते हैं। ये पूरी प्रक्रिया आपको सीखने और समझने में बहुत आगे ले जाएगी। तो कभी भी अपने दोस्तों को देखकर अपनी राय ना बदलें। जो आपको दिख रहा है, जो आप अपने हाथों से करके देख रहे हैं, उस पर विश्वास करें। तो ये खास सुझाव था पहेली और बूझो का आपके लिए। अब और आगे बढ़ते हैं और अब खुल गया है मेरा ये पेज जहाँ पर लिस्ट ऑफ कंटेंट्स है, यानी कि चैप्टर्स के नाम हैं, और दो पेजेस में ये चैप्टर्स हैं और कुल 18 पाठ मुझे नज़र आ रहे हैं। तो यानी 18 चैप्टर्स हैं इस किताब में। तो चलिए अब चैप्टर देखते हैं किस तरह से हैं। और मैं पहुंच गई हूँ चैप्टर नंबर 1। और अगर मैं इस चैप्टर को देखती हूँ तो एक्सट्रीम राइट, दाहिने हाथ की तरफ मुझे फिर से वो बॉक्स यानी क्यूआर कोड नज़र आ रहा है। और हम पहले ही जान चुके हैं कि इस टॉपिक या इस पार्ट से संबंधित कुछ ई रिसोर्सेज हमें इस क्यूआर कोड से मिल सकते हैं।
और क्या-क्या खास है इस चैप्टर में देखते हैं। पहेली और बूझो तो मुझे नज़र आ ही रहे हैं, साथ में रंगीन बॉक्सेस, रंगीन डब्बे भी नज़र आ रहे हैं, कुछ ब्लू, कुछ ग्रीन और ऑरेंज या येलो कलर के। तो अलग-अलग रंगों के डब्बों की क्या खास बात है ज़रा जानते हैं। नीले और हरे डब्बों में तो पहेली और बूझो ने अपनी जगह बनाई हुई है, उन्हें जो कुछ कहना है इन डब्बों में वो लिखवा दिया गया है। लेकिन जो ऑरेंज बॉक्स है वो बहुत खास डब्बा है। क्यों? क्योंकि उसमें आपको कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग बातें, कुछ मज़ेदार किस्से मिलेंगे, कुछ एनेक्डोट्स, कुछ स्टोरीज, कुछ फैक्ट्स ऐसा मिलेगा जो आपके कंटेंट या पार्ट से संबंधित तो होगा, लेकिन एक मज़ेदार बात कि नॉन इवैल्यूएटिव होगा, यानी उस पर आपसे प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। सिर्फ मज़े के लिए पढ़िए और आनंद उठाइए। और आगे चलें, कुछ और भी मुझे नज़र आ रहा है रंगीन, और उसका रंग है मजेंटा, पिंक। दोस्तों, बचपन बहुत चंचल होता है और ये आप भी महसूस करते होंगे, और शरारतें करने का मन हम सबका करता है। लेकिन जब हम कोई भी एक्टिविटी करते हैं तो वहाँ पर अपनी शरारतों को थोड़ा सा विराम देना होगा, और इसी वजह से यहाँ पर एक्टिविटी बॉक्स में पिंक कलर या मजेंटा कलर से आप कुछ टेक्स्ट देखेंगे। वहाँ आपको सावधान किया गया है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए क्रियाकलाप या एक्टिविटी करते समय। अब हम पहुंच गए हैं लगभग लगभग चैप्टर के अंत में, और यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है लिखा हुआ कीवर्ड्स यानी मुख्य शब्द। इस चैप्टर में जितने भी प्रमुख शब्द आए हैं वो इस नीले डब्बे में लिखे गए हैं। इसी के साथ में एक हरे रंग का ग्रीन कलर का बॉक्स है जिस पर लिखा गया है व्हाट यू हैव लर्न्ड, यानी अब आप समराइज करेंगे जो कुछ आपने इस पूरे चैप्टर में पढ़ा उसका एक सारांश आपके सामने प्रस्तुत है और आप जल्दी से उसको रिवाइज कर सकते हैं। और उसके बाद अंत में हम आते हैं आखिरी पड़ाव पर, यानी अभ्यास प्रश्नों पर, और बहुत सारे इंटरेस्टिंग और चैलेंजिंग क्वेश्चंस आपके सामने होंगे। और ख़ास बात इस एक्सरसाइज के एक पार्ट में, जिसे कि हेडिंग दिया गया है, नाम दिया गया है एक्सटेंडेड लर्निंग, एक्टिविटीज़ एंड प्रोजेक्ट्स, जो कि आपके पाठ का, आपके चैप्टर का सबसे अंतिम पड़ाव है। और यहाँ पर एक बहुत ख़ास बात आपको देखने को मिलेगी कि इस पोर्शन में आपको कुछ ऐसे आइडियाज़ मिलेंगे जिससे आप अपनी कम्युनिटी से, अपने दोस्तों से, अपने पेरेंट्स से, अपने बड़ों से जुड़ सकते हैं और उनसे लाभ उठा सकते और उनसे बात करके कुछ नई जानकारियों तक पहुँच सकते हैं। तो जो एक्सटेंडेड लर्निंग या एक्टिविटीज़ एंड प्रोजेक्ट्स वाला हिस्सा है, उसे करने का आनंद आप ज़रूर उठाइए। तो आखिरी पड़ाव पे हमने देखा कि बहुत तरीके की एक्सरसाइजेज या अभ्यास प्रश्न हमारे सामने हैं, लेकिन हमेशा एक प्रश्न, एक डर मन में रहता है कि इन प्रश्नों के अभ्यास के बाद भी हम परीक्षा में जो प्रश्न आएंगे क्या उनको हल कर पाएंगे? तो बच्चों, इसका तो एक ही उपाय है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। तो बच्चों, प्रैक्टिस के लिए आपके पास है ये एग्जाम्पलर प्रॉब्लम यानी कि प्रश्न प्रदर्शिका, और इस किताब में हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। इस किताब में आपको मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे सवाल और बहुत वैरायटी के सवाल, एमसीक्यूज यानी multiple choice questions, short answer type questions, very short answer type questions and long answer type questions. तो इस किताब का भरपूर फ़ायदा उठाइए। तो ये है एग्जाम्पलर प्रॉब्लम या प्रश्न प्रदर्शिका। और ख़ास बात, अगर इसकी हार्ड कॉपी यानी कि किताब आपके हाथ में नहीं है तो चिंता की बात नहीं, क्योंकि ये किताब भी आपको ऑनलाइन NCERT की वेबसाइट पर आसानी से मिल जाएगी। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को अपने हाथों से हल करके देखिए और अपने मन के डर को दूर भगाइए, क्योंकि एग्जामिनेशन फोबिया एक बहुत ख़तरनाक और बड़ी बीमारी लगती है। तो जितनी प्रैक्टिस करेंगे आपका वो फोबिया उतना जल्दी दूर होगा। और एक चीज़ ख़ास बात, इस किताब में बहुत सी एक्टिविटीज़ दी हुई हैं, लेकिन फिर भी कभी मन करता है कि इसके अलावा भी कुछ करके देख लें। और आपके मन की इस बात को भी हमने बहुत सम्मान दिया और ध्यान रखा, और इसीलिए एक और छोटी सी पुस्तिका आपके लिए बनाई गई जिसका नाम है लेबोरेटरी मैनुअल यानी प्रयोगशाला पुस्तिका।
उस पुस्तिका को आप रेफ़र कर सकते हैं, देख सकते हैं, वो भी NCERT की वेबसाइट पर उपलब्ध है। खरीद कर इस्तेमाल भी कर सकते हैं किताब अगर आपके पास है। और उन एक्टिविटीज़ को करके देखिए, क्योंकि वो एक्टिविटीज़ भी आपके आसपास उपलब्ध सामानों से ही हो सकती हैं। तो आपके उज्जवल भविष्य की कामना के साथ अब हम विदा लेते हैं। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। नमस्कार।